Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसे चमत्कारिक पौधे, एक औषधीय गुणों से भरपूर पौधे के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जो आपके बहुत ही काम आने वाला है। ये पौधा आप ध्यान से देख लें, इसके बीजों को, इसकी पत्तियों को, इसके स्टेम को और इस पौधे को। शायद आपने अब इसे पहचान लिया होगा दोस्तों। ये जो पौधा आप देख रहे हैं दोस्तों, ये पौधा है अपामार्ग का। अपामार्ग के बहुत सारे औषधि गुण हैं, इसे लटजीरा भी कहा जाता है। बहुत सी जगह पर इसे चिरचिटा भी कहा जाता है। तो दोस्तों, आपके यहाँ लट जीरा को क्या कहा जाता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और वैसे तो ये खपतवार ही मानते हैं दो, है दोस्तों ये, परंतु इसके औषधि गुण शायद आपको नहीं पता होगा कि कितना ज़्यादा इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी है। तो ऐसे ही पौधे के बारे में आज आपके साथ जानकारी शेयर कर रही हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही साथ Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो ये जो अपामार्ग का पौधा है दोस्तों, आप देख रहे हैं मैंने अपने गमले पर ही लगाया है। बहुत ज़्यादा इसकी औषधीय गुण होते हैं। इसकी पत्तियाँ, यदि आप पत्तियों को चबा चबा कर आ, मतलब चबा लें मान लीजिए, क्योंकि आप चाहें तो अपने मुंह में इसका रस लगा सकते हैं या पत्तियों को च्यू करके मसूड़ों पे अब मलेंगे तो मसूड़ों की सूजन खत्म होगी, पायरिया की बीमारी खत्म होगी, दांतों के दर्द से छुटकारा मिलेगा। दांतों में यदि कीड़ा लगा है दोस्तों तो कीड़ा भी निकल जाएगा। बहुत आसानी से दांत के दर्द को, दांत यदि दांतों में कैविटी है वो भी खत्म करेगा दोस्तों ये पौधा, इस पौधे की पत्तियों का रस। कैसे लगाना भी वीडियो में बताऊंगी। तो इसकी जो पत्तियां हैं बहुत ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी, इसका जो स्टेम देख रहे हैं ब्राउन कलर का दोस्तों, इसकी दातून की जाती है। जी हाँ दोस्तों, यदि दांत में बहुत ज़्यादा दर्द है, कीड़ा लग गया है, इसकी दातून करें, कुछ दिन दांत का कीड़ा बाहर निकल जाएगा, दांत का कीड़ा मर जाएगा आपका, इतना ज़्यादा फायदेमंद है। वैसे तो इस पौधे की जो डंडियाँ ना दोस्तों, इसकी दातून की जाती है। हमारे यहाँ एक त्यौहार होता है ऋषि पंचमी, इसमें व्रत के दिन सभी महिलाएं इसकी दातून करती हैं दोस्तों, सारे दोष माफ़ हो जाते हैं ऐसा कहा जाता है। वैसे भी रेगुलर बेसिस पे आप इसकी दातून करते हैं ना दोस्तों, तो आप देखेंगे मुंह से संबंधित कोई भी बीमारी आपको होने नहीं पाएगी। ना दांतों का दर्द होगा, ना दांत जल्दी टूटेंगे, ना दांत हिलेंगे, साथ ही साथ दांत आपके अच्छे मजबूत होंगे। तो दातून भी जरूर करें इसकी डंडियों को। अब आप सोचेंगे अरे हमें रोज़ रोज़ तो ये पौधा नहीं मिल पाता, ताज़ा ताज़ी ताज़ी डंडियाँ नहीं मिल पाती हैं। तो कई जगह पे गाँव में लोग, अभी तो बारिश का मौसम है इसलिए बहुत मिल रहा है, तो गांव में लोग क्या करते हैं दोस्तों, इसकी डंडियों को सुखाकर रख लेते हैं। और डंडियों को सुखाकर रखने के बाद क्या करते हैं, जैसे इससे इससे सुबह दातून करना तो रात भर डंडी को पानी में भिगा देते हैं स्टेम को, और बस सुबह उठकर ये डंडी पानी में सॉफ्ट हो जाती है और आप दातून कर लें। दांतों में चमक आएगी, दांतों का कीड़ा दूर होगा, दांतों का दर्द ठीक होगा और साथ ही साथ यदि मुंह से बदबू आती है तो वह भी दूर होगी। मुंह से कई बार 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 खून आता है, मसूड़ों में भी कई बार खून आने लगता है, बिल्कुल ही दूर होगी। मुंह से संबंधित, दांतों से संबंधित सारी बीमारियां दूर होंगी। अपामार्ग का यूज़ करने से। तो बहुत ज़्यादा इसकी, इसीलिए तो इतनी मेडिसिनल प्रॉपर्टी दोस्तों, आप इसके बीज देख रहे हैं ना, जो मैंने अभी आपको बीजे दिखाए हैं, इसके बीज क्या होता है, कई बार हमारे कपड़ों में चिपक जाते हैं, हमारे हाथों में इसके बीज चिपक जाते हैं। तो मुँह की सारी बीमारियों को ठीक करता है। बहुत से लोग क्या करते हैं, इसकी पत्तियों को चबाते हैं, आप भी चबाएं इसे, चार पाँच मिनट चबाएं अगर आप इसके रस को मलना नहीं चाहें, अपने आप इसका रस जो है पूरे मुंह में आपके लग जाएगा। फिर आप चाहें तो इसे थूक दें दोस्तों, जैसे आप लोग पान खाते हैं ना चबा चबा कर, वैसे ही पत्तियों को चबा चबा कर खाएं। मुंह से संबंधित सारी बीमारियां दूर होंगी, दांत मजबूत होंगे दोस्तों, और बहुत बढ़िया है। कई बार क्या होता है, मुंह में जब बहुत ज़्यादा छाले हो जाते हैं ना दोस्तों, तो ज़्यादा छाले होने से कैंसर का डर रहता है, तो इस बीमारी को भी दूर करता है, मुंह के छालों को तुरंत दूर करेगा। इसकी पत्तियों को यदि चबाएंगे आप, कुछ देर तक चबाएं, फिर भले आप थूक दें, ज़रूरी नहीं कि पत्तियों को निगला जाए, उसका रस लगना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से मैंने पत्तियों को अलग कर लिया है, डंडियों को बता दिया, सुखाकर भी रख सकते हैं, ताज़ी मिले तब तो बहुत अच्छी बात है, वैसे अपने घर पर भी ये पौधा आप लगा सकते हैं। दंत रोगों के लिए बेस्ट है दोस्तों, और इसकी जो जड़ होती है, जड़ भी बहुत अच्छी होती है इसकी, और बहुत पवित्र माना जाता है ये चिरचिटा का पौधा, इसीलिए तो इसके इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं। और इसकी पहचान तो मैंने आपको बता दी, आप इसकी पत्तियां देख सकते हैं, आप इसका डंडियां देख सकते हैं, थोड़ी सी ब्राउन सी हैं, लाल सी इसकी डंडियां होती हैं। इसके फल, इसके बीज मैंने दिखा दिए, जो छोटे-छोटे बीज हैं दोस्तों ये दिखा दिए। तो जो अपामार्ग है, इसे कई लोग अधेड़ी कहते हैं, चिरचिटा, बहुत सारे नाम हैं, तो मुझे ज़रूर बताइएगा आपके यहाँ क्या बोलते हैं। बहुत ही ज़्यादा इसका इसीलिए तो धार्मिक महत्व है। इसके अलावा जैसे कई लोगों को बहुत तेज़ बुखार आता है, मलेरिया, इसमें इसमें भी इसका पत्तियों का रस पीने दिया जाता है दोस्तों। शरीर की खुजली को दूर करता है, दांतों की समस्याओं के लिए तो ये रामबाण नुस्खा है दोस्तों। खांसी में बवासीर के इलाज में भी इसकी पत्तियों का रस बहुत ही फ़ायदेमंद है। बवासीर के मस्से को ख़त्म कर देता है इसकी पत्तियों का प्रयोग। साथ ही साथ बुखार, श्वास रोग, खांसी, बवासीर, इसमें भी ये फ़ायदेमंद है। कई बार हमारे दांत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीने से दांत पीले पड़ जाते हैं, उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। बच्चे लोग बहुत ज़्यादा चॉकलेट खाते हैं, बहुत जल्दी उनके दांतों में कीड़े लग जाते हैं और दांत ख़राब होने लगते हैं। इसकी दातून करें, कुछ दिन रेगुलर दातून करेंगे ना तो दांत ऐसे मजबूत होंगे, दांत का कीड़ा बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा, दांत के दर्द से तुरंत ही आपको छुटकारा मिलेगा। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है इसका तना भी। और साथ ही साथ दोस्तों पत्ते को पीस कर भी आप इसका जो पेस्ट बन जाए उसे ही दांतों पर मलें, या मेरे जैसे आपको दांतों से नहीं पीसना अच्छा लगा तो थोड़ा पहले से खलबत्ते में पीस लें, किसी चीज़ में पेस्ट तैयार करें, उस पेस्ट से मंजन करें या रस आप अपने दांतों पर लगाएं। तो जो तरीका आपको अच्छा लगे, आप चाहें तो दांतों से चबा सकते हैं, कूट कर रस निकाल सकते हैं। सारी औषधियाँ भी कम है दोस्तों अपामार्ग के आगे। तो इतने सारे मैंने फ़ायदे बताए हैं दोस्तों। इसकी जड़ का भी दातून किया जाता है, आप तो इसके तने का भी दातून कर सकते हैं। तो हर रास्ते में आसानी से मिल जाएगा, शायद आपके घर के आसपास लगा हो। और आपको मैंने इसकी पहचान बता दी कि इस तरह से इसकी पत्तियाँ, इसका तना होता है, इसके फूल, इसके जो बीज होते हैं ये होते हैं। तो वैसे कहा जाता है, ऐसा कहते हैं दोस्तों, इस पौधे की जड़ अगर मुंह में रखते हैं तो मुंह का कीड़ा खत्म हो जाता है। दांतों के रोग से छुटकारा पाने का बहुत ही अच्छा ये नुस्खा आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। दांत का दर्द बहुत ही खतरनाक होता है, आप लोग तो बहुत इलाज करा चुके होंगे दांत के दर्द का, यदि दर्द हुआ होगा। मेरे कहने से एक बार इसे ट्राई करें दोस्तों, क्योंकि इसका इतना धार्मिक महत्व है। हमारे यहाँ तो पूजन में हम लोग इसका दातून ज़रूर करते हैं उस दिन, शायद आपके यहाँ भी किया जाता होगा। तो कोई डर वाली चीज़ नहीं है कि अरे हम इसकी पत्तियों को कैसे चबाएं, बिल्कुल चबाएं आप, और चाहें तो आप इसे थूक दें, पर चार पाँच मिनट तक चबाते रहें ताकि इसका रस मसूड़ों में, दांतों में अंदर तक के जा सके। पायरिया जैसी बीमारी ठीक होती है दोस्तों, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आँखों के रोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही हो, इतने औषधि गुणों के भंडार वाले पौधे के बारे में जो शेयर की है, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो इन पत्तियों को मैंने इस तरह से पीस लिया, ये पेस्ट तैयार हो चुका है। ये देखिए कुछ इस तरह से, बस इस पेस्ट को लेकर जैसे आप लोग मंजन करते हैं ना, वैसा भी कर सकते हैं। इतने जल्दी ये ठीक करता है दांत के दर्द को। तो दांतों के कीड़े के सबसे बेस्ट चीज़ बताई है। और कई बार दांत में कीड़ा लग जाता है तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है दोस्तों, और हो ही जाता है। कई बार हम लोग भी बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी पान खाते हैं ना, जैसे तंबाकू वाला पान खाते हैं, गुटके वाला, उससे भी हमारे दांत सड़ने लग जाते हैं। तो उस बात का भी ध्यान रखें। वैसे कई बार अच्छे से ब्रश नहीं करते हैं तो भी दांतों में सड़न पैदा हो जाती है, दांतों में कीड़े लगने लगते हैं। तो दांतों की साफ़ सफाई का भी ध्यान रखें दोस्तों। और बहुत से लोग क्या करते हैं, इसके पेस्ट में थोड़ा सा एक दो ड्रॉप सरसों तेल मिलाते हैं। सरसों तेल भी बहुत अच्छा दर्द निवारक होता है, दर्द को खींच लेता है। आप चाहें तो मिला सकते हैं, नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ इसकी पत्तियों को चबा चबा कर रस लगा लें, पेस्ट लगा लें, दातून करें, आप देखेंगे मुंह से सारी बीमारियां दूर होंगी मुंह की। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।